हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका इस चैनल में। तो दोस्तों आज के भी डिस्कस करेंगे कॉलेज एडमिशन्स के बारे में। तो दोस्तों जैसा कि आपको पता है कॉलेज के एडमिशन हो रहे हैं फर्स्ट ईयर के, और कॉलेज में एडमिशन लेने के लिए हमको अपनी डॉक्यूमेंट सबमिट करने होती हैं। जैसा कि आपको पता होगा डॉक्यूमेंट सबमिट करने होते हैं। तो दोस्तों कॉलेज में जो डॉक्यूमेंट सबमिट करने की जो लास्ट डेट है उसको Extend कर दिया गया है। जी हाँ दोस्तों, लास्ट डेट को अब आगे बढ़ा दिया गया है। अगर आपने अभी तक अपने कॉलेज में डॉक्यूमेंट सबमिट नहीं कर पाए हैं तो अब आपके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है दोस्तों। अब आप दोस्तों अपने डॉक्यूमेंट को सबमिट कर पाएंगे, आपके लिए बहुत बड़ी गुड न्यूज़ है। अगर आपने दोस्तों फर्स्ट ईयर में 2020-21 में एडमिशन लिया है, किसी भी राउंड में लिया हो, फर्स्ट राउंड में लिया हो, सीएलसी राउंड में लिया हो, सीएलसी थर्ड फोर्थ फिफ्थ जो भी राउंड में आपने एडमिशन लिया हो, तो दोस्तों इसके लिए एक कुछ शर्तें रखी गई थी कि डॉक्यूमेंट सबमिट करने होंगे हमको अपने कॉलेज में जा करके, जिसकी लास्ट डेट रखी गई थी 19 दिसंबर। कितनी रखी गई थी? 19 दिसंबर रखी गई थी। लेकिन काफ़ी स्टूडेंट्स जो कि डॉक्यूमेंट का सबमिट नहीं कर पाए हैं, तो डॉक्यूमेंट सबमिट नहीं कर पाए हैं तो उनके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी कि अब आगे बढ़ा दी गई। अब मैं आपको बता देता हूँ कि डॉक्यूमेंट में आपको क्या क्या सबमिट करना है। सबसे पहले डॉक्यूमेंट में आपको ओनली अपना टीसी और माइग्रेशन ही सबमिट करना है और कुछ भी आपको सबमिट नहीं करना है। ओके, टीसी और माइग्रेशन ही सबमिट करना है और कुछ आपको सबमिट नहीं करना है। चलिए दोस्तों पहले मैं आपको पूरा ऑफिशियल नोटिफिकेशन पढ़ा देता हूँ जिससे आपको कन्फर्म हो जाएगा। तो दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहे हैं ऑफिशियल नोटिफिकेशन पर हम आ चुके हैं। ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन दोस्तों 18 दिसंबर को रिलीज किया गया था हायर एजुकेशन के जो कि ऑफिशियल वेबसाइट पर। लेकिन जो रिलीज किया गया है यानी कि जो हमारे पास में आया है वो आया है वेबसाइट पर अपलोड किया गया है, वो किया गया था दोस्तों 22 दिसंबर को दोपहर के 4 बजे के टाइम पर इसको अपलोड कर दिया गया था। लेकिन मैंने आपको जैसे ही देखा आपको वीडियो के माध्यम से इन्फॉर्म करने की मैंने कोशिश की और आपको अच्छे से समझाने की कोशिश की है कि अब आप दोस्तों कब तक अपने डॉक्यूमेंट का सबमिट कर पाएंगे। ओके, तो देखिए इस डॉक्यूमेंट का सबमिट करने के बारे में पूरी आपको जानकारी दे देता हूँ, पूरी इन्फॉर्मेशन आपको दे देता हूँ। तो दोस्तों इस ऑफिशियल नोटिफिकेशन पर अब आते हैं तो यहाँ पर सबसे लास्ट वाले पैरा को आपको अच्छे से समझना है। यहाँ पर आपको लास्ट वाले पैरा में सब कुछ क्लियर हो जाएगा। देखिए इस पैरा में लिखा गया है कि समस्त शासकीय अनुदान प्राप्त जितने भी सारे गवर्नमेंट कॉलेज हैं और अशासकीय और जितने भी सारे प्राइवेट कॉलेज हैं, यानी कि सभी गवर्नमेंट कॉलेज और सभी प्राइवेट कॉलेज, तो दोस्तों जितने भी सारे गवर्नमेंट कॉलेज हैं, जितने भी सारे प्राइवेट कॉलेज हैं, उन सभी को निर्देश किया जाता है कि संबंधित महाविद्यालय के संबंधित विश्वविद्यालय के निर्देशानुसार सत्र 2020 के 21 के अंतर्गत स्नातक प्रथम वर्ष स्नातकोत्तर प्रथम सेमेस्टर के प्रवेशित विद्यार्थियों की कन्फर्म संबंधी कार्रवाई सुनिश्चित की जावे। साथ ही जिन विद्यार्थी के पास मूल स्थानांतरण माइग्रेशन प्रमाण पत्र न होने की स्थिति में आवेदक से वचन पत्र प्राप्त कर प्रवेश कन्फर्म किया जाना सुनिश्चित किया जावे। देखिए इसमें क्या मतलब है, इसका मतलब है जितने भी सारे गवर्नमेंट कॉलेज हैं, जितने भी सारे प्राइवेट कॉलेज हैं, दोस्तों वीडियो को पूरा देखना है, जितने भी सारे गवर्नमेंट कॉलेज हैं, जितने भी सारे प्राइवेट कॉलेज हैं, उन सभी कॉलेजों को निर्देश दिया गया है कि जिन्होंने प्रथम वर्ष और प्रथम सेमेस्टर यानी कि B A B com B S C का फर्स्ट ईयर और M A M com M S C के फर्स्ट सेमेस्टर के जिन्होंने 2020-21 के लिए एडमिशन लिया है, उन एडमिशन को कंफर्म किया जाए। कंफर्म संबंधी एक निर्देश दिया गया है कि जितने भी सारे स्टूडेंट ने फीस सबमिट की है और फीस सबमिट करने के बाद में जिन जिन कैंडिडेट ने, जिन छात्रों ने अभी तक अपने डॉक्यूमेंट सबमिट नहीं किए हैं, उनसे कांटेक्ट करके, एक मतलब महाविद्यालय खुद कांटेक्ट करके अपना जो प्रवेश है उनको कंफर्म कराए, यानी कि कंफर्म संबंधी कार्रवाई है उन्होंने उसको सुनिश्चित करें। साथ ही ये भी निर्देश दिया गया है कि जिन विद्यार्थियों के पास में मूल यानी कि ओरिजिनल टीसी और माइग्रेशन सर्टिफिकेट नहीं है तो उनको क्या करना है, उन छात्रों को करना है एक वचन पत्र। जी हाँ दोस्तों, एक वचन पत्र आपको सबमिट करना होगा आपको अपने कॉलेज में। वचन पत्र आपको सबमिट करना होगा। जैसे ही आप वचन पत्र सबमिट करोगे तो आपको एक माह का अतिरिक्त समय मिल जाएगा और एक माह के अंदर अंदर आपको दोस्तों क्या करना होगा, अपने टीसी और माइग्रेशन को सबमिट कर सकते हैं। ओके, अब बात आती है कि दोस्तों अगर आप टीसी और माइग्रेशन को सबमिट नहीं करोगे तो आपको क्या होगा, तो आपका एडमिशन कैंसिल हो जाएगा। अब दोस्तों आप बोलोगे कि इसमें लास्ट डेट कितनी रखी गई है, तो मैं आपको बता दूं यहाँ पर लास्ट डेट का कोई भी कॉलम नहीं है, लास्ट डेट का इशू हटा दिया गया है। अब लास्ट डेट नहीं रखी गई है, अब आप आराम से चाहें जब तक कर सकते हैं। लेकिन मैं आपको फिर भी इन बता देना चाहता हूँ जो पाँच जनवरी से पहले, जी हाँ दोस्तों, जी हाँ दोस्तों, मेरे पास अभी इसमें ऑफिशियल नोटिफिकेशन में कोई ऐसा इन्फॉर्मेशन नहीं, लेकिन मेरे पास जो यूनिवर्सिटी से जो इन्फॉर्मेशन आई है उसके अकॉर्डिंग आपको जो लास्ट डेट रखी गई है वो पाँच जनवरी। जी हाँ दोस्तों, पाँच जनवरी से पहले पहले आपको अपने कॉलेज में जा करके डॉक्यूमेंट सबमिट करनी है, टीसी और माइग्रेशन। जी हाँ दोस्तों, टीसी और माइग्रेशन सबमिट कर दीजिए। और इसके अलावा आपको और कोई भी डॉक्यूमेंट सबमिट नहीं करना है। लेकिन बहुत सारे कॉलेज ऐसे हैं जहाँ पर टीसी और माइग्रेशन के अलावा सभी डॉक्यूमेंट्स लिए जा रहे हैं, तो आप वहाँ पर सभी डॉक्यूमेंट सबमिट कर दीजिए, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, कोई भी इशू नहीं है। अब बात आती है कि वचन पत्र क्या होता है। दोस्तों मैं वचन पत्र के बारे में काफ़ी वीडियोज़ बना चुका हूँ यूट्यूब पर, तो उसके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे या यूट्यूब पर जाकर आप देख सकते हैं। लेकिन मैं आपको फिर भी बता देता हूँ कि वचन पत्र क्या होता है। देखिए दोस्तों, इस तरह का एक फॉर्म होता है वचन पत्र। इसको मैंने पूरा फॉर्म पूरा किस तरह से फिल करना है मैं सारी जानकारी मैं आपको दे चुका हूँ। वीडियोज आपको यूट्यूब पर मिल जाएंगे SbG Channel पर, तो उन वीडियोज़ को जरूर चेकआउट कर लेना। ओके, देखिए इस तरह का हमारा वचन पत्र फॉर्म होता है, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, इस तरह का वचन पत्र हमारा होता है। ओके, तो सारी जानकारी इससे समझ में आ गई होगी। अगर दोस्तों आपको कोई भी डाउट है तो कमेंट जरूर करना। एक छोटी सी रिक्वेस्ट है दोस्तों, अगर आपने मेरा न्यू यूट्यूब चैनल जिसका नाम है हमारा Only Study Complete Study subscribe नहीं किया है तो उसको जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाए, उस पर हम स्टडी से रिलेटेड वीडियो आपको अवेलेबल कराने की कोशिश करेंगे। तो ज़्यादा से ज़्यादा Only Study Complete Study new YouTube channel को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, साथ ही इस वीडियो को शेयर कर देना। ओके, तो दोस्तों कोई भी डाउट हो तो कमेंट करें। मिलते हैं इस वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।